नमस्कार, मैं हूं RITESH और मेरे चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं बात करूंगा Mentalhood की। Alt Balaji और जी-5 की ये सीरीज़ है। कंसेप्ट है एकता कपूर और रितु भाटिया का, लिखा है रितु भाटिया और सुयश ने, प्रोड्यूसर है रूपाली गुहा और कल्याण गुहा, डायरेक्टर है करिश्मा कोहली। दोस्तों, इस सीरीज़ से करिश्मा कपूर ने अपना डिजिटल डेब्यू किया है। बहुत दिनों के बाद पर्दे पर उनको देखना अच्छा तो लगता है, लेकिन जो सबसे खास और आकर्षक बात मुझे लगी वो है इसका इंट्रो। इसका इंट्रो बहुत ही क्रिएटिव है, बहुत ही कम शब्दों में यहाँ मॉम्स की स्थिति के बारे में बताने की कोशिश की गई है और सॉन्ग तो बेहतरीन है। कहानी है कुछ महिलाओं की। इन महिलाओं में से एक है Meera Sharma, Meera with an I. Meera अपने पति अनमोल के साथ और बच्चों के साथ मुंबई शिफ्ट होती है कानपुर से। अनमोल की भूमिका में आप यहाँ देखते हैं संजय सूरी को। तो जब मीरा यहाँ आती है तो उनका एक, उनकी इच्छा होती है कि उनके बच्चे किसी बड़े स्कूल में पढ़ें। वो एक इंटरनेशनल स्कूल में अपने बच्चों का एडमिशन करवाती है और वहाँ कुछ और मॉम से उनकी पहचान होती है और इनका एक ग्रुप बन जाता है। यहाँ हम फिर अलग-अलग मॉम्स की भूमिकाओं में देखते हैं शिल्पा शुक्ला को, जो कि नम्रता बनी है, ए जी ओ यानी कि अनुजा बनी है संध्या मृदुल, दीक्षा बनी है श्रुति सेठ, प्रीति है तिलोत्तमा सोम, और इन सब के बीच डीनो मोरिया है आकाश के रूप में, जो कि एक सिंगल पेरेंट है। अब हम देखते यहाँ है कि अलग-अलग एपिसोड में बच्चों से जुड़े हुए अलग-अलग मुद्दों को उठाने की कोशिश की गई है, चाहे वो मुद्दा न्यूट्रिशन का हो या बुलिंग का हो या हेल्थ का हो। बहुत ही खूबसूरत तरीके से हल्के-फुल्के ढंग में बहुत गंभीर बात यहाँ कहने की कोशिश की गई है। इसके अलावा कुछ चीज़ें हैं जिन पर बड़े बड़ा फोकस किया गया है, जैसे कि माँ-बाप ये हमेशा चाहते हैं कि वो अपने बच्चे की हर मांग को पूरी करें, लेकिन क्या ऐसा करना सही है? क्या कभी-कभी उनको ना भी कहा जाना चाहिए? या फिर हम देखते हैं कि यहाँ जो गुड टच और बैड टच है उसके बारे में बात की जा रही है, और ये आज के समय में बहुत ही ज़रूरी इशू है। हर माँ-बाप को इसके बारे में जानना चाहिए और हर बच्चे को इसके बारे में बताया जाना चाहिए। मोलेस्टेशन एक बड़ी समस्या है और इसको दूर करने के लिए जागरूकता बहुत ही ज़रूरी है। इस सब के अलावा ऐसा नहीं है कि केवल यहाँ बच्चों के बारे में बात है या बच्चों के इश्यूज़ को उठाने की कोशिश की गई है, मॉम्स के जो इश्यूज़ हैं उसको भी यहाँ काफ़ी जगह दी गई है, जैसे कि फैमिली और बच्चों के साथ किस तरह से वो बैलेंस बनाती है या उनके अपने पेन क्या है, उनका स्ट्रगल क्या है, इसको भी बहुत अच्छे ढंग से दिखाने की कोशिश की गई है। देखिए, महिलाओं के बीच कई बार ये होड़ हो जाती है कि सबसे अच्छी माँ कौन है, और यहाँ फिर आपको नम्रता और अनुजा के बीच की होड़ बहुत अच्छी दिखाई देगी। ये दोनों क्लासमेट्स थीं, अब एक ही बच-, स्कूल में इनके बच्चे पढ़ते हैं।
तो इनका जो दृश्य है वो भी आपको कई बार बहुत ही आकर्षक लगता है। इसके अलावा यहाँ एडॉप्शन और सेरोगेसी जैसे गंभीर मुद्दे की भी चर्चा की गई है और जो आकाश है वो सिंगल पेरेंट है, तो सिंगल पेरेंटिंग को लेकर भी बात अच्छे ढंग से की गई है और परिवार का असर किस तरह से बच्चों पर पड़ता है ये भी दिखाने की कोशिश की गई है। तो कुल मिलाकर के ये है कि बहुत ही अच्छा ये कंसेप्ट है और बहुत हल्के फुल्के बहुत ही अच्छे ढंग से यहाँ पेश करने की भी कोशिश की गई है। कुछ चीज़ें हैं जो ज़रूर थोड़ी सी कमी रह गई हैं इस सीरीज़ में, जैसे कि हम देखते हैं कि जो ये मॉम्स के दृश्य हैं बीच में वो कई बार काफ़ी लंबे हो जाते हैं, या फिर ये जो भी मॉम्स हैं ये अलग वे बिल्कुल ही हाई सोसाइटी की है या अपर मीडियम मीडियम वर्ग की हैं। तो हो ये सकता है कि जो ज़्यादातर महिलाएं जो कि मिडिल क्लास की हैं या लोअर मिडिल क्लास की हैं वो इनसे अपना जुड़ाव महसूस नहीं कर सके। लेकिन ये मुद्दे इतने कॉमन हैं और हर महिला को इसको फेस करना पड़ता है, तो इन मुद्दों से वो अपना जुड़ाव ज़रूर महसूस कर सकती हैं। शुरू में हम देखते हैं कि Karishma Kapoor एक आध बार गाली भी दे रही हैं, तो इसकी भी कोई ज़रूरत नहीं थी। और मीरा शर्मा का जिस तरह का कैरेक्टर है उसको उन्होंने बहुत अच्छे से ढंग से निभाया, लेकिन ये गाली वाला पोर्शन अगर एडिट कर देते तो थोड़ा ठीक ही लगता। बात अगर आप करें अभिनय की तो देखिए Karishma Kapoor बहुत दिनों के बाद पर्दे पे दिखी है, बहुत ही शानदार अभिनय इन्होंने किया है। तीन बच्चों की माँ है वो, और जितना भी कहिए कि इनसे उम्मीद की जा रही थी, Karishma Kapoor एक बड़ा नाम है फिल्मों की दुनिया का, उनसे बेहतर परफॉर्मेंस आपको यहाँ देखने को मिलेगी। इसके अलावा डीनो मोरिया का भी ये डिजिटल डेब्यू था और डीनो मोरिया भी काफ़ी आकर्षक दिखे हैं। बहुत ही स्ट्रिक्ट मॉम की भूमिका में है यहाँ संध्या मृदुल, उनको मॉम जिला भी कहा जाता है। संध्या मृदुल भी अपनी भूमिका में बहुत ही फिट बैठी है। हालांकि उनके लाइफ का भी एक स्ट्रगल है कि वो कि क्यों बाहरी तौर पे इतनी कठोर है। और जो दूसरे पात्र हैं वो सब बहुत अच्छे हैं, बहुत फिट बैठे हैं, अच्छा अभिनय भी किया है। अगर आप दूसरे डिपार्टमेंट्स की बात करें तो सिनेमेटोग्राफी अच्छी है, एडिटिंग अच्छी है, बैकग्राउंड स्कोर आपको ज़रूर आकर्षित करता है। बैकग्राउंड स्कोर है आशीष रेगे और उद्भव ओझा का। तो ये जो सीरीज़ है ये एक पेरेंटिंग के बारे में है, मदरहुड के बारे में है। और अगर आप महिला हैं या फिर अगर आप पेरेंटिंग के बारे में कुछ सीखना समझना चाहते हैं तो आपको ये सीरीज़ ज़रूर ही देखनी चाहिए। बात करें अगर रेटिंग की तो इस सीरीज़ को दिए जा सकते हैं पाँच में से साढ़े तीन अंक। दस एपिसोड है अठारह से लेकर के अट्ठाईस मिनट तक। अगर आप देखना चाहें तो वक्त भी आपका बहुत ज़्यादा नहीं लगने वाला है। तो दोस्तों Mentalhood के बारे में आज इतनी ही चर्चा। आगे किसी और ऐप, किसी और सीरीज़, किसी और हॉट टॉपिक को लेकर मैं आपके सामने आऊँगा। तब तक देखिए आप मेरे वीडियोस, मेरे चैनल को पसंद करिए। यदि सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा। सब्सक्राइब अभी अभी किया है तो बेल आइकन भी प्रेस करिएगा और ऑल भी प्रेस करिएगा। कुछ कहना चाहते हो तो कमेंट करिएगा। वीडियो अच्छी लगी तो शेयर भी करिएगा। धन्यवाद।